जीतन रामान जी आपके साथ सौरव राज जीतन रामान जी जीतन रामान जी तमाम मुद्दे के उपर बात की हैं आपको बतादे कि जिस तरीके से बिहार में आये दिन लगातार बीजेपी और जेडियू के तरफ से जो बयानबाजी होती रहती है गठवन्दन को लेकर के कहे जाता है कि दोनों के बीच में सब कुछ सही नहीं चल रहा ह जीतन रामान जी ने साब साब कहा है कि बिहार में सब कुछ सही है पहले आप सुनिए कि जीतन रामान जी क्या कुछ कहें हैं इंडिये के बीच में जो खीस्तान नजर आती है उसको उपर कुछ हमारे च्छत्र से विकास की बातें थी और हम मगह के रहने वाले हैं उधर पूर जोर मांग है कि मगह को मगधी भासा है उसको आठमी सुची में डाला जाए उसके लिए लिखित पत्र भी दिया है और कहा है कि भाई गिरी मंत्राले से यहां से हो आपकी जिया और फि अब पर्धान मंत्री जी नहीं डायरेक्शन दिया इनको कि महांजी जी से बात कर लिए तो हम इसलांपूर से गया तक और गया से डाटेंगल तक दो रेल खंड की बात इन से किया और वही मगी भासा के बारे में बात किया बसे ही नुबात थी कोई बात कुछ नहीं हुई है इसलिए कि शुशनेही क Pictures नहीं कहाना कि राजनीति गांगि अप कोई नहीं कुछ नहीं हुए ऎन्से जो हम मिलने आ अए राव पर्धान मंत्री का निए निरेश था कि इंसे हम मिल लेए तो विसुद्ध क्या करते हैं लाभ की बात कर एक सवाल है कि सीमांचल एरिया में घुसपैट खुले करके बिहार सरकार के मंत्री राम सूरत नाय ने बयान दिया है जो भूराजस्व मंत्री हैं उनकी तरफ से कहा गया है कि वहां पर घुसपैटी आ रहा है बंगलादे से बा के लिए पॉइनर माने जाते थे जो एमेले थे में थी एक घटना घट्टी है छोटनुट इसका मतलब यह नहीं है कि कोई राजनितिक बात है कि जान बूझ करके वहां यह कौम के लोग बस रहे हैं तो बात नहीं है इसलिए राम सुरत राइज जी अगर बोलते हैं तो उन करनी चाहिए थी जो नहीं किया मैं समय स्वाइब कर दंधर्म का यह कोई उचित नहीं है सर भाजपा सांसर राजी परताथ रूडी के सांसर निदी से जो इंबिलेंस खरीदा गया उसमें सराव पकड़ा गया सर वीपक्स अवाल उठा रही है कि यही सराव बंदी है क्या इससा होगा तो मुख्या पर करवाई होगी इस तरह बंदी दिन दहाडे बिहार में बेचा जा रहा है समुक्मंत्री का ड्रेंप में योजना है बिहार में शराव बंदी पुर्ण रूप से लागो हो नहीं पा रहा है उनकी वजना बहुत उत्तम योजना है और बहुत पवीत्र मंसा से किये हैं और हम भी करते हैं कि हम उस घर में जन्में हैं जहां सराव का बनना बिखना सब होता था लेकिन हम आज साथा बरस के होने तो बिखना से आज़े इसकार रहे हैं आज बॉप हो रहे हैं आज नित्याणन जी से मुलाकात करेंगे हैं अगर हो सकता है तो पिर बैख हो जा रहे हैं गया कि जो जेडी और बीजेपी में लगातार खींस्तान देखी जारी उसमें आपको आगे किया गया है न्डिये के गुप में कि आप सबसे सिन्यर लीडर है आप संधोता करने के लिए आगे आ रहे हैं एक बात जो हमने कहा कि हम कोई राजनितिक बात नहीं करने आये थे तो हम इसको कैसे करते हैं अगर मोका मिलेगा हम तो नहीं समझते हैं कि एंडिये में कोई दिख्टे हैं सब लोग का सबपकते हमें उन्स intimate बात होंगी तो सभी हम मुट्वाय कोई जाएंगे को नाराज्गी नहीं है कोई नाराजगी ने और आपने देखा कि घश्तार आम का हैं कि विहार में सब कुछ इंडिये के अंदर सही चल रहा है लेकिन उन्होंने एक बात जरूर ये बताई कि थोड़ी बहुत नाराजगी जो थोड़ी बहुत ब्यानबाजी होती रहती है ये होनी नहीं चाहिए लेकिन ऐसा कुछ बात नहीं है कि गठवन्दन के ऊपर कुछ सवाल उठ रहे हैं और गठवन्दन के ऊपर कोई खत्रा है विहार में गठवन्दन पूरी तरह से बेहतर चल रही है और आगे भी चलती रहेगी दिली से सौरव राज लाइब शिटीज